GYAN KI BAAT को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को दबाइए हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, अगर आप बाल झड़ने की समस्या से परेशान हैं या फिर आपके बाल इतने झड़ चुके हैं कि गंजापन शुरू हो गया है, तो आपके लिए मैं बहुत ही आसान उपाय लेकर आया हूँ, जिससे कि आप अपने बालों का झड़ना रोक सकते हो और अपने सिर पे दोबारा से बाल उगा सकते हो। दोस्तों, ये उपाय आपको एक साल तक करना पड़ेगा। अगर आप एक साल तक इस उपाय को नहीं कर सकते हैं तो इस वीडियो को यहीं पर छोड़ दीजिए। बहुत ही आसान और सरल उपाय है। तो मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या करना है दोबारा से बालों को उगाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो। पहला उपाय आपको क्या करना है, आंवले का जूस एक दिन में तीन बार पीना है। ऐसा आपको लगातार एक साल तक करना है। ये तो था पहला उपाय। अब बताता हूँ दूसरा उपाय आपको क्या करना है। दूसरा उपाय आपको क्या करना है, तांबे का बर्तन लेना है और उसमें पानी भर के रख लेना है और आपको जब भी प्यास लगेगी तो इसी बर्तन का पानी पीजिए। ये भी आपको लगातार एक साल तक करना है, लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, अगर आप तांबे के बर्तन का पानी पीते हैं तो तीन महीने के बाद एक महीने के लिए छोड़ दीजिए, फिर दोबारा से तीन महीने के लिए शुरू कर दीजिए। इस तरीके से आपको ये प्रयोग कम से कम एक साल तक करना है। एक और उपाय आपके बालों में लगाने के लिए आपको क्या करना है, मेथी को रात भर के लिए भिगोकर छोड़ दीजिए। उसके बाद अगली सुबह इसे पीस लीजिए। पीसने के बाद अपने सर पे लगा लीजिए। ये आप रोज़ाना भी कर सकते हैं, आप चाहे तो हफ्ते में दो या तीन बार भी कर सकते हैं, लेकिन ये ज़रूरी है, इसे आपको हफ्ते में दो या तीन बार कम से कम ज़रूर करना चाहिए। आखिरी उपाय आपको क्या करना है, बलायम करना है, यानी कि आपको नाखूनों को आपस में रगड़ना है। ये उपाय आपको दिन में दो बार करना है, कम से कम पंद्रह मिनट तक नाखूनों को आपस में रगड़ना है। ये उपाय आपको एक साल तक करना है। बस इतना करने से आपके बाल दोबारा उग जाएंगे। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको दी गई जानकारी बहुत ही पसंद आई होगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।